मुझे में लिप्टा पिता उसके साथ सफेद कपड़ों में लिप्टी दो साल की उसकी मासूम बेटी भले ही लोगों के जुबाँ पर अमर रहे के नारे हो लेकिन उनकी आँखों में अन्वरत बहते आँसू जिसने भी इस द्रिश्य को देखा उसका कलेजा फट गए हर किसी की आँखों से आँसू की बोच्हार बह निकली और लोग एक पिता और कुत्री की आखिरी यात्रा में भावुक होकर रोने लगी मामलाज जमुई जिले का है जहां सड़क दुर घटना में आर्मी जवान पिता और उसके दो साल के बेटी की दुखद मौत के बाद मंगलवार को उनकी शव यात्रा निकाली गई थी इस दौरान आर्मी के उनके सहयोगी जवानों ने उन्हें अंतिम विदाई दी तथा उनकी अर्थी को कांधा भी दिया नामलाज जमुई जिले के गिद्धोर प्रखन प्षेतर के बंजुलिया का है जहां आर्मी जवान अजीत पांड़े की मौत के बाद आर्मी के उनके साथी जवानों ने उन्हें अंतिम विदाई दी दरसल जमुई जिले के गिद्धोर प्रखन प्षेतर के बंजुलिया के रहने वाले आर्मी जवान अजीत पांड़े वित्य सोमवार को उस दोरान एक सड़क हादशे का सिकार बन गए जब वह अपने परिवार के साथ पूजा करने के लिए महादेव सिमरिया गए हुए थ महादेव सिमरिया से लोटने के दौरान उनकी कार घर से महज सौ मेटर की दूड़ी पर एक पेड़ से जा टक रही इसमें आर्मी जवान की मौके पर ही मौत हो गई जबकि उनकी दो वर्सिये बेटी की मौत इलाज के दौरान हो गई इसके बाद मंगलवार को ग्रमिडों ने आर्मी जवान की सव्यात्रा निकाली जिसमें लोग तिरंगा जंडा लेकर शामिल हुए लोगों ने अपने लाल को अंतिम विदाई दी तथा उनके नाम के नारे भी लगाए उनके अंतिम विदाई में गया ओफिसर्स ट्रेनिंग सेंटर से भी आर्मी के जवान शामिल होने पहुँचे इस दौरान हजारों हजार की संख्या में लोग आए तथा हर किसी के आँखों में आसु था जिसने भी पिता और पुत्री की लाज को एक चिता पर लेटे देखा हर कोई भावुख हो गया जमुई से लोकल एटीन के लिए गुल्शन कश्यव की रिपोर्ट